कांग्राजिला के शाहपूर के एक उठारना की 24 साल की पवना को आज लापता हुए दो सपता से ज्यादा का वक्त हो चुका है मगर अभी तक उसका कोई सुराग नहीं मिल पाया है पुलिस ने इस मामले में चंडीगड से उस एजेंट को धर्बशाला बुला कर पूश्टाज भी की है जिसके जरीये पवना अपनी नीजी जिन्दगी के सपने सजोने दुबई गई थी दरसल चंडीगड के एक एजेंट द्वारा ही पवना की दुबई जाने की टिकेट बुकिंग करवाई गई थी और उसे 16 दिसंबर को दुबई की फ्लाइट में बिठाया गया पुलिस ने पूश्टाज के दुरान एजेंट से कई ऐसे सवाल किये हैं जिससे पवना को ढूणने में पुलिस को मदद मिल सकती है पुलिस अधिकारियों से मिली जानकारी के मताबिक उन्हें एजेंट ने वो टिकेट और फोटोग्राफ शेयर किये हैं जो पवना को दुबई की फ्लाइट में भीजने से पहले लिए गए थे एजेंट ने पुलिस को उस फ्लाइट की टिकेट साजा की है जिसके जरिये पवना दिल्ली से दुबई के लिए रवाना हुई थी और इसके अलावा आखरी बार एजेंट ने दिल्ली से दुबई भीजते वक्त जो अंतिम बार पवना की फोटोग्राफ खीचे थे वो भी पुलिस को शेर कर दिये हैं पुलिस एसबी सिटी हितेश लकनबाल की माने तो पुलिस ने अब एजेंट से पूछताज के बाद दुबई और ओमान की एमबेसी से संपर किया है उन्हें ये पूरी डिडिल सांजा कर दी है ताकि पवना को जल्द से जल्द सकुशल घर आगे कारवाई की है और इसी कड़ी में हमने कल जो थे एजेंट इनको बुलाया था चंडिकर से उन्होंने पुरा जो डेटा पुरिस कत्स शेर किया है तो ये 16 तारीक को यहां से दिली से दुबई गए हैं और उसके बाद जो ब्रदर से बात हुई है उसने बताया है कि मै मसकट में उमान में हूँ तो हमने कल भी Bureau of Immigration Delhi में लिखा था उनके वहां से आया है कि वो यहां से जो दिली से दुबई गए हैं उसके बाद हमने दोनों इंबेसी को लिखा है इसमें दुबई एंबेसी को भी लिखा है और अपना उमान में भी लिखा है जैसी इसमें कि वो दुबई गया थे दुबई तो है